पंजाबी खबरान ते में हाँ तो अडेनाल जसलीन को और आवरू कर देहां पंजाबी खबरान दियोर जमू कश्मीर विच अनुछे 379 हटान तु बाद सरकार दुवारा दिते गए एक ब्यान और सुप्रेम कोर्ट विच भी दिते गए एक व्यते उते जो है नैशनल कॉन्फरेंस ने सवाल उठाए हैं और ईयो नहीं पिछले दिना वी असी वेखे सी कि उपराजपाल दुवारा उत्तर परदेश विच जो है दिते गए एक पाशन दा हवाला देंते हुए जो है आरोप लगाया है कि इस उते जो हुकूमत है या फिर सुप्रेम कोर्ट ने चूट बोले या फिर उपराजपाल सच बोल दे पहन उमर अब्दुला ने किया कि अगर सुप्रेम कोर्ट विच चूट बोले गया है ते इस सरकार ने आए दी अब वह माना जो है ओ कर दी पूरी तरह से मुल्क के साथ जोड़ा नहीं गया था 370 हटाने के बाद अब हमने जम्मू कश्मीर को पूरी तरह से मुल्क के साथ जोड़ दिया है कहा या नहीं कहा कहा पिछले दिनों जब सुप्रीम कोर्ट में केस चला 370 को लेके गवर्मन्ट के जो सबसे बड़े वकील हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और चार और जो जजज हज़रात हैं उनको क्या कहा कहा कि 370 हटाना हमारे लिए बहुत जरूरी था क्यूंकि जम्मू कश्मीर के लोग अपने आपको बाकी मुल्क से अलग समझते थे हमने 370 हटाया इस सोच को हटाने के लिए और आज हम दावे से कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर को हमने पूरी तरह से मुल्क के साथ जोड़ा है लेकिन कुछ उसके ठीक दिन बाद हम देखत है कि हमारे मान्या लेटनिन गवर्नर सहाब यूपी में तक्रीर करते हैं और तक्रीर में कहते हैं कि मैं तब तक जम्मू कश्मीर में हूँ जब तक कि मैं जम्मू कश्मीर को पूरी तरह से मुल्क के साथ जोड़ता नहीं हूँ अब मुझे बताइए न आप जूट किसने बोला या तो हकूमत में सुप्रीम कौट के सामने जूट बोला जम्मू कश्मीर को अभी तक पूरी तरह से मुल्क के साथ जोड़ा नहीं गया है और हमारे गवर्नर सहाब उस मिशन पर लगे हुए है या फिर सुप्रीम कौट में उन्होंने सच बोलो और हमारे गवर्नर सहाब जजबात में आके गलग बात कह गए क्यूंकि दोनों सच हो नहीं सकते हैं अब ये दोनों आपस में तै करें कि सच को उन बोल रहा था क्योंकि अगर गवनर साहब सच बोल रहे थे तो इन्हों ने फिर सुप्रीम कोट के सामने जूट बोला है उसको कंटेंट ओफ कोट कहते हैं कंटेंट ओफ कोट की सजा जेल है या फिर गवनर साहब ने गलत कहा तो विर वो तसलीम करें आपके जजबात में आके मैंने गलत किया जमू हाई कोट बिच आज वकीलन दे अलावा ने आया ले दे स्टाफ ती सुविदा दी करके एक डेंटल चेक अप दा कैम्प जो है लगाया गया और जमू सित इंद्रा गांधी डेंजल कॉलेज दे सेयोगनाल आयजित इस कैम्प दा घाटन जो है जस्टिस ताशी रबस्तान ने कितिया जुस्विश डॉक्टरा ने कई लोगां दे दंदा दी जांच किती और इनननों उची देख बाल करने दे सुजाव भी तिते गए उथो जस्टिस ताशी ने भी अपने दंदा दी जांच करवाई जिननों डॉक्टर ने सुजाव और दुवाईयां भी जो है मुहया करवाईयां किती गिया और कैम्प दा आयजन जमू हाई कोट बार असूसेशन दुवारा कित्या गया अज्टार्या गोडूत सब्सक्रणी जहतु उनस्टिस निए भी जिए यए जो सुजाव भी ते चाहा सिवा हो टोसे पीजिए स्टिस पर यदिस टेश्टार्यां कित्श करवाईया झांच गुटती पुटती था अधर इंशे को थोंट इनिवे था सिर्टी यह रिव रिव खिव गर्व।त्य आविखे अवार इंशे इनिव गर्वार इनिव पुटतीन प्रीष भ्रवीक और इंशे में जडली अविलडे में यह बूदी कर दो से लिवडिखेंदjem हैं गिए छूग में इन्हुन में रिन आज्ट्टर रिज अजीटैस्टाइट यूझ तुटन है कि अजुटन है। So medically, they are properly advised today. And I hope with today's event, it would be a routine coming up. Today, this is with regard to the dental health check-up. We will request the different streams and the different hod's in the hospital to conduct such kind of camps in a routine manner, periodically. So lawyar fraternity and others with us could get benefit. अधिकारी दुवारा जलशक्ती विभाग विच एक किते गए गोटाले दे आरोपों ते जमु कश्मीर दी विच सियासर गर्मा गई है कॉंगर्स पार्टी ने इन आरोपन दा कड़ा नोटेस लेंदे होया इनन दी जांच करवान दी मांग किती है और इसी कड़ी विच जो है कॉंगर्स दी कठ़ुआ इकाई ने आज जो है दरना प्रदशर करदे होया इन आरोपों दी जांच करवान दी मांग किती है तांकी दूद दूद जो है और पानी न पानी हो सके प्रदशन दी अगवाही कर रहे पार्टी दे जीला प्रदान पंकस डोगरा ने स्मार्ट मीटर लगान जान दी मुहीम नूँ भी कड़ी निंदा किती है चेतावन दीती है कि अगर कठुआ जिले विच ए मीटर लगाए गए ते उन्हें उत्ते जो है प्रदशन की त्या जाएगा जान प्रदशन की त्यान प्रदशन की त्यान दे जान दे जाएगा जो जो लोग उसे जल शक्ती विवाग उटाले में है उनके खिलाब सत्थ से कारवाई की जाए और इससे सरकार को चलता किया जाएगा जैसे स्मार्ट पीटर जो में लग रहे है उसके जिले में धील लग रहे हैं और इसके खिलाब हमने मुहिम छेड रखी है विजली पानी हमारा है किस तरह से लोगों को यह बडोत्री के बिलों में आ रही है जहां दो सर्वे का बिला आता है डोडा विच आज गर्मेंट डिग्री पीजी कॉलेज और बदरवा सब डिविजन विच भी गर्मेंट डिग्री पीजी कॉलेज ते टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ ने अपने अपने जो है स्तारुते प्रदर्शन कितिया और इस एप नूँ फौरी तोर उते बं करने दी मांग कीती है और दो कंटियां तक अपना कम कजठ ठप रखके जो है प्रदर्शन कितिया इस एप नूँ लेकर आखिर लोगा नूँ के कुछ दिक्कत आंदी पर यह आओ वी देखते हैं कि अपनाई है तो अगर हम आटेंडेंस के लिए बहु रहे हैं तो हमारा जो है उसमें निकल जाता है तो हमारे क्लासिस सफर हो रहती है कि कि वह अरेड दूइंग दुए दादार बेस्ट बावाज़ें चाहिए लिए निकाला वर उसको फालो जो है उसके इंडिस्ट्ट्चिन जामे धी आवरे हैं में दी जामे ने दी हुई है वह लेतेस्ट आडर जो जार आर बेस्ट हम लोग कर रहे हैं भीच में करूज प सब्सक्राइब कर दिया जो फील्ड के इंपलाइज है जो फील्ड में काम करते हैं देविल को फार्दा फेशिल एटेंडेज्ट जब के हम हाइर एजू के अंडर आते हैं हमारा डिपार्टमेट आट्रोनोमस बाड़ी है हमारा कंट्रोलिंग अफिसर प्रिंस्वल तो साहिब है जो मॉणिटर कर रहे हैं हमारी अटेंज है पैसे साथ की बाद हमारी अटेंज मॉनिटर जो बायो Biometric Attendance, जिसका order, Government of India, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, Government of India का order, उसके तहट हमारी Attendance हो रही है, यह order है, Government of India का, उसके बाद G.A.D. का order है, Chief Secretary साहब का order है, कि Biometric Attendance हर Department में होनी चाहे, उसके तहट हम एक सिस्टम के तहट काम कर रहे हैं, काम करने के बावजूद हमारी सेलरी जो है पिछले महीने की बंद है आज इस महीने की 20 तारिख है और हमारी सेलरी बंद है इन हालात के बावजूद हमारे प्रोफेसर साहिबान हमारा नान टीजिंग अमला गैर तदर्शे अमला बिलकुल तंदही से काम कर रहा है अरक्षन देन दी मांग किती है अपनी इस मांग नू लेकर जप्रेक्श कॉनफरेंस किती है और सरकार दे wasn neurolog कुछ और मांगा वही रखिया हन प्रेस कॉनफरेंस नू सम्भ nutrient करते हुए कमेटी दे अध्यक्ष गुर्देव सिंग ने सरकार नो विधान सबा और तमाम शिक्षन संस्थाना वी जो है रिफ्यूजियन दे बच्या नो भी आरक्षन देन दी मांग किती है इसते नालनल गुर्देव सिंग ने सरकार टू पी ओ जेकी विच छुटी हुई जमीन और जाइदा दाभी मोहाफ़ा देन दी मांग किती है प्रधान मंति नरेंटर भी है, आप अधिया चाहिए आप ने सरकार ने, हम वो उनको कहते हैं कि रिफ्रीज करो उनको अमारी नमायंत कि देन देन देने, आप निगों सरकारों, आम भी है रिफ्यूजिन दो और जब तक रांद प्रवाहां में दो, आप प्रभाहां में प कविंदर मोधी दे जनम दिन दे उपलक्ष उते जो है भाजपा दुआरा एक रगदान शिवर दायजन किते जा रहे हैं और इसी कड़ी विच अज भाजपा दे ओबी सी मोर्चा दी प्रदेश काई दुआरा वी जम्मू विच जी एंसी अस्टाल दे विच जो है रगदान किता गया जिस्ता शुभारम जो है पूरफ डिप्टी सीम कविंदर गुपता और ओबी सी मोर्चा दे प्रदेश देक्ष सुनील प्रजा पती ने किता इस रगदान शिवर विच काफी संख्या विच लोगा ने रगदान करके एहम जिंदियानों बचान विच अपना पता जी आए और यह जो रख्तदान है यह कहते हैं महादान है और वाजपा ओबी सी मोर्चा हमेशा सेवा में ततपर रहता है हमेशा ग्रौंड पे रहता है कारियों में और आज उसी कड़ी को जोड़ते हुए आज हमने हमारे मोर्चा की तरफ से एक रख्तदान लगाया ह और इसके लिए मैं ये भी संदेश देना चाहता हूँ कि हम जितने भी लोग हैं पूरा देश मेरेंदर मोदीशी को कहता कि आप आगे बोड़ो देश आपके साथ है जिस तरह हम देश में कारे कर रहे हैं आने वाले समय में देश को बलंडियों पे ले जाएंगे और बारत हमेशा विशुगी रूप बनेगा दे मुताबिक आज स्वेरी ही इस युवक ने दा शव जो है संदिक परिस्तितियां वी जो है उते फंदे नाल लटकता होया पाया गया सी उस्तुबाद जो कि थे रोजगार दे सिलसिले विच इथे रह रहा है सी जमू दे नाल नल उन विश्णा विच भी डेंगू दे काफी लगातार मामले वेखनू मिल रहें और काफी जादा बलोत्री भी होंदी भी है उपजिल अस्ताल विश्णा विच लगातार देंगू दे पीडित मरीजां दा आना जाना भी लगया होया है उनने लोगानों डेंगू और मलेरिया तो बचाव करने दी करके जो है सतर प्रहने दी करके सला दिती है और स्थाने लोगान ने भी मुनसिपल कमेटी बिश्णा उते निशाना साते होय क्या कि पिछले वर्ष कमेटी दुआरा बिश्णा दे तमाम वाड़ां भी जो है स्प्रे और फॉगिंग किती गई सी लेकिन इस वार लगाता डेंगू और मलेरिया दे मामले जो हैं सामने आंदे पेन पर उस्ते बावजूद भी कमेटी जो है सिर्फ मुख दर्शे बनके तमाशा वेक्ती पे ही है बरसात का मोसम ये ऐसा मोसम है जिसमें डेंगू, मलेरिया, टाइफएट ये सब बहुत जादा केसे जारे हैं हमारी अगर सोकी ओपीडी है तो 20 से 30 मरीज तो फीवर के ही है उसमें से हम रोज के 2 या 3 मरीज टाइफएट के और 1 दो डेंगू का निकलता ही निकलता है कि डेंगू और जो मलेरिया है ये दोनों ऐसी विमारी हैं जो मच्छर से होती है ठीक है तो मच्छर का मतलब मच्छर की ब्रीडिंग को काम करने के लिए हमें सबसे पहले कोई भी जगा जहां पे पानी कठा हो वहां पे पानी कठा नहीं होने देना है पॉट्स में पानी ब कि अपने घर के दर्वाजे खिरकियां जो हैं वो बंद रखें खात वर पे जाली वाले दर्वाजें नेरी बीमो साब से बात हो रही है कि दिन दिन प्रकी दिन लोगों की जो संक्यां बढ़ती जारी है डेंगू के साथ और यह प्यालता है गंदिकी के साथ पिछली बार जब यहां पर कोविट था डेंगू था के जो बीमारियां थी तो मुन्सिपल कमेटी ने प्रप यहां पर फॉगिंग करवाई यहां पर स्प्रे करवाई और मैं इस बार भी देख रहा हूं कि अभी तक फॉगिंग और स्प्रे नहीं हूई क्योंकि अभी लोगों में इतन तो उससे पहले ही हमें रोगठाम करनी पड़ेगी इस बावजूद भी जेपे डीचेल सिर्फ सोते हुए ही नजर आंदा पे आए कि अधर चानिया कि गवाड्मेंट ने जिधा जिधा ट्रासफर्म लगाए देने इसलामा चिक हो गया कोला हो गया एक महमका हो गया जिधा जिधे जिधे-ट्रासफर्म लगाए देना सौर एए प्रणस्वार्म गुवर्मेंट लगाए देना ताकि यह ना दी हद बंदी किती जाए बार लाई जाए ताकि कोई हासा ना हो सके तो यह दर देख सकते हो एक ट्रास्वार्म लगया यह तो यह नहीं है रोड दे उपर है स्कूली बच्चे स्कूल जान देना और मवेशी भी चल दे रहें देना रोड ते कोई ऐसा पकाऊ है नहीं है कि तार शार नहीं लाई दी आई ते डबार्टमेंट ने यह कहना चाने हां कि जिते जिती पी ट्रांस्वार्म लगया था उन्ना प्रटेक्शन दिती जाए अधबंदी किती यह तार लाई यह ताकि हास से ना हो सक अधबम सार शार शार थाकित आई तार अधबंदी किती जाए अपने इस पर्टो नहीं है लगतार हो रही बारिश नाल किसाना दी दान दी फसल दी करके वर्दान साबित होंदी पही है बारिश दे सिलसले नल सांबा दे सीमा वर्ती ब्लॉक रामगर दे किसाना दे चेहरे वी खुशी नल खिल उठे हन किसाना दे मुताबिक पहले बिली दी काफी दान दी फसल जो आउचीत मातरा विछ पानी नहीं उपलपत हो पांदा सी जिस तरीके स्थमबर महिने में समय समय पर बार्ष हो रही है ये दान अतपाद किसानों के लिए बर्दान सापत हुई है और फसलों के लिए सजीवनी बरसी है अगर बात करूं बिशेश कर ये स्टमब्र मीने में जो अब लगातार वाफशे होई है ये बासपती की फसल के लिए बड़ी ही लापदायक है हाँ कहीं कहीं पर हवाओं के कार जो अगेती अर्ली बुरायटी की फसल जो किसानों ने लगाई थी जिसमें 11 एकी होगी शर्बती होगी वो कहीं गई जो फूरूटिंग की स्टेज पर है वो कहीं लेटी हुई है उसके लिए अगर और ज्यादा बार्श होती है तो वो निक् और फेले के बहुत शूकर बजा रहा हैं आज ही नहीं लेकन जिस दिन से हमने यह जो पैड़ी लगानी स्टार्ट की तब लगातार बार्श होगे हैं उन बार्शों के लगातार होने से हमारी फसल में ठीक है और अभी बी जो बार्श हो रही है अभी बी अकाद पर बढ़ भी मेरवानी है और इस बार्ष से खासकर यह जो हमारे रिये को तर रात हुई हुई है जो फसलों को लेकर इससे बहुत बड़ी बात जो यह है कि जितनी बार्षें भी ओर ही है निया आपके नाशनल आईवे के ऊपर सारी सारी उन बार्षों के हुने से हमारा यह पाणी जो निच्चे चला जाता और यह इसका सेमा जिसको आपने बोली में कहते हैं यह जितनी वह से अच्छी है यह जितनी उच्छा वह हावा के कारण नीचे कर गया है जो जितनी भी मलगे जो अच्छी थी जो अपने पैड़ी जो जिसके हाइड जाने थी वो पीछे तोड़ी हुए एक दो तुफाना आया उससे केर गया है बारच ने काभी रात में लिए दिये हैं शिरीग्रियर चतुर्दी दे अगले दिन ही आज नाग पंचमी दा त्योहार वी धार्मिक हर्शोलास नाल मनाया गया जमो संभाग दे जिले विच आज नाग पंचमी दी बेहती मानेत्या है जिससे चल दे हुए आज सुमेरे तो ही नाग बर्मिक हुए उते जो है लंबी-लंबी कतारा वेखन नों मिलिया और लोगा ने पूरी जो है श्रधा दे नाल नाग बर्मिक हुए उते जो है दुच ऐसे जो सेवा करता है दे नाग बर्मिक निए जो डिल्सर को दोज़ करते हैं और जो हम पांच रहते हैं पाइव डाले उते हैं वच रहते हैं उपकपर और भ्लाक परवार के लिए चुर्प अमना के लिए हम प्रारसन करते हैं और नाक देशता आदेर्थ के बाववें, में जहां करते हैं और व देटे हैं लोगों को देते हैं इसलिए नाक परिशाद से रहे तो प्रशाद से रहें। उसके बाद लंकर चलेगा तो बहुत देखना कितनी भी होग जहाँ पर जगा भी बिगती लाइन लगती है तो बहुत बढ़ान से जल चड़ा रहे हैं जो भी मन कामना बंदा पूरा मांगता है वो उसकी पूरी होती है और अभी तो नए साल में मूर्तियां रखी हुई है चार पाम गुपता जी ने लेटर कलाश रहते हैं तो उस दिन भी बढ़ा अच्छा जग था और आज भी देख लो सुबा से लाइने लगे होई हैं और अभी दिवैर को लंकर जब खुलेगा तो फिर तो और भी बड़ी लाने के तो बोले नाद जिनकी ही बनों कामणा पूर्य कर रहे हैं बहुत बढ़ा खुशẩशा हुआben 68 शाण मे वास दिलत्यां होती है वह डालती हम्डेगकों बुलत गुनाते हैं पंजाबी खबरां देश बुल्टन वीच बसी नहीं दियो इजादत सच्छिया काल